क्या करे दिल जब मेरा घर दिन दर्वाजों की दिवारे हैं। वहाद पी जाओं दिवारों को, तो अंगन में लोहे की तारे हैं। उड़ा ले जाए आधी जो इंतारों को तो क्या। जब मंजिल दूर, रास्ते पर काटें। और सबने, सबने गुपा रहे हैं। मेरे परिवार में हम साथ बहन भाई थे, तीन भाई, चार बहने। सारे बहर भाईयों में ही सबसे बड़ी। मैंने अपनी आठवी क्लास पूरी की, फिर मेरी शादी कर दी गई। मैं पंदरा साल की थी तह महीं शादी कर दी गई। मैंने मना भी किया कि मुझे पढ़ाही करनी हैं, मेरी पढ़ाही में बहुत रूची थी। इसा है न, वो तेरी बुआ है, उसने मांगा कि ये पैर से कमजोर है, विकलांग है, इसे कौन अपनाएगा, इसे अच्छा, मैं ये अपना लूँगी थोड़े बट पैसे दे देना, मुझे मेरे बेटे का काम चल जाएगा। बढ़ाची जब ऑराची जब वो पी के अध़ा थी, उपना पता नहीं था चिलम पीते थे या पूछस लेते थे तब मैं विरोथ करती थी फिर मुझे मारते थी जब मैं बच्चों को लियाए थी वहां से और बच्चों को लियाए थी तो बच्चे मेरे पासी थे दोनों चुटियों में आए वेदे शाद एक तीन चार दिम के लिया थे तो उस टाइम को यह आ गया आ गया तो कहने लग गया के घर में कुछ बना इसने दिये मुझे सौर टानाट जर बनाया कंवा एक घैए थे थे कम्रा था बैक्ट था दोनों बच्चे थे करने के लिगा मुझे मुझे साथ ने अच्छा नहीं लगता है सब समज़बा है बच्चों के सामने मेरे कपडे फार दी ह lonely हाथ बांदके, बच्चे हो आई ते, इस टाइज पर मेरा बेटा शायद छेसा साल का था, छेसा साल का था, तो कुछ करी नहीं सकती, तो तो लंगडी है, ये है, वो है, तो कुछ करके दिखा दे तो तो मेरे टुकड़ों पहलेगी, मेरी ही जान खाएगी. मैं बच्टाएगे, देखाएगी. मैं तना डर लगता था कि मैं उन से कुछ बोलती ही नहीं थे. अगर यह आम का पेड़ है, मेरे से इमिली कहवाते तो में इमिली ही बोलती थी इतना तरही लगता था कि मैं कुछ भी बोल दूंगी तो या और हम उंजे मारेंगे इतना मारते ही थे कि मेरे सारा बदन काला कर देते थे और कि जो भी पाते थे मोटा डंडा होता ऐसे हांत मारते थे मेरे सारे दांत तूट गए हैं मैं समझी नहीं पाते थे मैं कौन गल्ती से पिट रही हूं ऐसे करते रहते थे तो हमाइके में रहते थे ऐसे करते करते छे साथ साल गुजर गए तो तीन साल तो मेरे जखम बने रहे हैं, वो जब मुश्किल से फिर बापिस एक साल बाद में यहां आ गए है। फिर यहां वो जखम सही हुए, उसके बाद में फिर मेरे यह पैर जुड़ गए। चली ही नहीं बा रही थी, फिर बैठे बैठे चलती थी। कि मेरे लड़का पैदा होकर कि उपायों से चलने लगा था मैं बैठे बैठे चल दी उसको अब बच्चा किया जाने अब मैं बैठे बैठे चल नहीं बच्चा उचलने लगा बाहर खेल रहा है अब मुझे बुला रहा है कि मम्मी आजा तो मम्मी तु चली नहीं या एसे करे अजय को पुछ हुआ न को पूछते नियुकर नियुकर नाम नाले नियुकर को मिने का पने आने आप पता है कि का उबगाई ये तॉपस्टाइए तो ता पिता दो उ यह बतादा की आप आप आओ नशैन की की तों में दोनु बाईों को मार्दाला जांक से तिर्थ साल में साधी एंगे उनकी भी आजी थी अठारा की लगवक अठारा उननीश के साल के थे टैन्ग हमारे में पूस्ते नहीं है कि एक दो महीने तो बहुत सही रखा हूं लोगोंने दो महीने तीन महीने ऐसे उसके बाद हम परेशान बहुत ज्यादा करने लेगे जोदा साल के तब पहला बच्छा उसको जब गवा था तब इसकी धड़कन कम थी तो आई सिव में रखा गया था पच्छेश दें तो इसका खता मुलें तीव गांट होई थी मेरे टीवी तो उसका कोर्स चला तो मैं बोख जादे तकलीप में घर से निकलती नहीं तो यही दवाई लाके घर पर अच्छा थे लेका मुझे रहें पी लोगी दवाई बहुत कड़ी है मैंने कड़ी तो रोजी होती है कि नहीं आज बह दो कह रहें अच्छा लोग करके दिदो कफ मा करके दिए उन्होंने मैं ने पीली वो थी ती मक कर रहें लोगी दी मक मरमों एक गंटे तक तो ऐसी लग रहा था कोई आरामी नहीं जैसे दम सा घुट रहा था ऐस ऐस लग रहा कहां भागू यहां से जब मेरे बच्चे को ज कर दो कर दो कर देखे यहां पर जब कोई भी ऐसी पीडित महिला आती है तो पहले तो हमारा यही रहता है कि किसी तरीके से उसको इस बात का एसास दिलाया जाए कि हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि उनकी परेशानी को हम लोग दूर कर पाए हर और जिसके साथ बालेंस हुआ ह अपनी हर बात को सेर करना चाहती है जैसे महला आती हैं प्रीट महला जो भी आती है तो पहले उनकी पूरी बात सुनते हैं वो हर बात अपने पेरेंट से साथ से साथ नहीं पर सकती है यहां मेरे साथ में गुपत बाते भी शेयर कर लेगी क्या क्या हुआ उसका हुआ और उ पुलिस में क्यों नहीं आते हैं। लोगों के अंदर ये डर है मैला निर पुलिस में जाने से ठूट जाएगा। लेकिन कई केसिस ऐसे होते हैं, कि जो मेरे कहाल से समझाने पर भी नहीं समझ पाते हैं। तो औरतों को पहले तो बोलते हैं कि तुम खुद मजबूद हो फिर कोट में भी जाते हैं इन केसिस के लिए हम लोग C.A.W.S.L.S. में भी जाते हैं अगर उसको पुलिस स्टेशन जाना है तो ना तो उसके पास त्राया है ना उसके वहां पर अपनी बात कहने कि उसके अंदर बहुतनी हिमत है तो पहली बार हमको अपनी तरफ से उसको लेकर कि उस कालून के दरवाजे तक तो पहुचाना ही पड़ता है अगर उसने अपने कहीं पर भी अपने उपर हुए अन्याई के खिलाफ आवाज उठानी है तो सबसे पहले उसके घर से उसके पती के द्वारा इतना कि कई बार उसके अपनी जो फैमली है वो भी इसको स्पोर्ट नहीं करती है तो वो उनकी अंदर ताकत भरना कोई भी आदा हम लोगों को डरते नहीं रात को चाहे बारा बज़े आजाए चाहे एक बज़े आजाए और यहां पर आने पर उसको एक परिवार की तरह मिलता है अपनी जैसी और अन्या महिलाई मिलती है जिनको देखके वो थोड़ा और उत्साहित हो जाती है कि जब यह म सकती है कि फस्टाइब मैम से मिली तब तो मैं बहुत रोई मैम के सामने तो सबसे पहले तो उसको कौन पर उसके आतमिस्वास को जगाना जरूरी था उस्टांब क्योंकि अगर वो कहती कोई बात किसी को पता ना चल पाए कोई जान न पाए तो हम कैसे उसमें इन्वाल्व सकती है मैंने का अगर तुमारे माबाप तुमको रोकते हैं तो उनका बिरोध जब तुम नहीं कर पाओगी तो कानून में कैसे पहुचोगी लेकिन जब उन्होंने समझाया नहीं कि तुमारे ये अधिकार है वो कुछ नहीं कर सकता है तुमारे पैरेंस कुछ नहीं कर सकते तो उन्हें काफी मुझे समझाया. उसको हमने अपने ECSR में जोड़ा, असिस्टेंट की मुझे हमारे साथ, उसमें 4-5 साल काम भी किया. तब मेरी शुरुबात हुई आगे बढ़ने के, मैंने वहाँ पर देखा मेरे जैसी और भी औरते हैं, और भी महिलाएं हैं, लड़की हैं, जो दुखी हैं. फिर इसको ये लगा, ये पढ़ने लगी, इसको लगा कि अब तो मैं कुछ भी कर सकती हूँ. फिर ये CSR में जुड़ के, CIC में जुड़ गई, जब काम करने लगी CIC में जुड़ के, तो इसके अंदर और हुआ, कि मैं आसानी से श्यालग हो करके अपना जीवन जी सकती हूँ. फुट गई, मामी पापा साथ गए मेरे, राजी उनकी भी थी, जाके मैंने लिखके दे दिया, मैं अब नहीं रोंगी हूँ. कि उसको ये लगा कि आदमी के बगेर भी है, औरत जी सकती है, कमा के खा सकती है, क्या नहीं कर सकती है? पहला बदलाव ये ही आया कि मैं ग्रेजुएशन कर रहे हूँ. दूसरा बदलाव ये आया कि एक मुझे अच्छी जोब मिल गई है, माना सेलरी कब है, लिए अच्छी मिल गई है. एक गोधारण बनके सामने आई है, उनको देख करके दूसरे लोगों को और प्रेरणा मिली, कि जब रुक्षाना को नियाय मिल सकता है, रुक्षाना इस मुकाम तक पहुंच सकती है, तो मैं CIC में जोडने के बाद मैं भी पहुंच सकती हूँ. जब हम लोग ने यहां पर 2001 में यह सेंटर खोला था, उसके कुछ समय बाद कुछ महिला को लेके आई, जो खड़ी नहीं हो सकती थी, यह जो रिक्षा नहीं होता है, इसमें समान डोते हैं, वो रिक्षे में इसको बढ़ा कर लेकर आये थे, और अपने कमर के बल बैट के ही चलती थी, पिर सबने बोला कि मेंडम आप इनको ऐसा कर दो कि थोड़ा यह सही हो जाएं, चलने फिर ने लगए इतना करवा दो, हमने फिर अपनी कोशिश शुरू कर दी, हमने बत्रा होस्पिटल में ले जाके इसका चेक अप करवाया, उन्होंने एक बहुत प्लास्टिक सर्चिरी करवाने के लिए एक बहुत लंबा अमांट हमें बताया, लब फिरी ऑफरेशन हम फिरी कर देंगे, लेकिन मैडिशन का पैसा तो आपको देना है पड़ागा, फिर कुछ संस्ता वाला हमने मादद करी, कुछ हम लोगोंने चंदा करा गलियों, दुगान वालों से पाँ अदी पे दिये, किसीने दस हुल पे दिये, ऐसे करके इसकी मदद करके और इसका ओफरेशन करवाया, पहली बार तो ऐसे ही महसूस दूआ कि आज मेरी नई जिंदगी हुई है, कि दुनिया में लग रहा कि मैं पहली बार चल रही हूँ हूँ, ऐसा लग रहा ता जब मैं अपने आदमी को निर्वर नहीं हूँ, अब खुद कमा कर पेड़ बर सकती हूँ सेंटर के वारे में पूछते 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 पदा चला, एक साल ऐसी वीद ही दुगी है जब ये मेरे पास आई तो ये अकेली ही डूनती हूई CIC's में पहुंची थी कि मज़े केस करना है, मज़े कहीं कुछ बचाओ, अपने आस्पड़ों से पूछते थे फिर किसी ने एडरेस दिया था किसी लेडिस ने, जाने गादे में पता करा यहां पर क्या होता है, कैसे होता है तो बोला था सब कुछ फिरी में होता है श्रबनम के तलाग के बाद में, कुछ स्थिदिया ऐसी बनी, घर का स्पोर्ट नहीं मिला तो उस समय श्रबनम कई बार हमारे पास आके इस बात को कहती थी कि मैडम, मैं खुद भी मार जाओंगी और इस बच्चे को भी मार दूँगी एक जो उसके अंदर एक हौसला था या उसके अंदर जो यह हालात को देखके एक जीने की इच्छा जो थी वो खतम हो रही थी उस इच्छा को हम लोगों ने कोशिश करी कि उसको हम लोग फिर से उसको जगाएं और वही आजश्वणम है कि आज वह अपनी मादर से ज़्यादा CICS के उपर विश्वास करती है CicS के हो मैंबर के उपर विश्वास करती है उनके यहां कि मैंबर वन चुके मैं से लिए आती रहती है जब भी बुलाते हैं आगे भी सोच यह है कि कमलेस मेडम जब भी बुलाएंगी तो मैं आऊंगे अब अगर उसका भाई उसको मारने की कोशिश करता है तो वो कहती है कि अपकी वारा गर तुमने मेरी पिटाई करी तो मैं तुम्हे थाने पहुचा दूँगी तो यह चीज है कि सब्नम में आज अपना एक आत्मेश्वास जागा है अच्छा लगता है पहले में ड़ती थी घर से निकलने में जिजगवती थी अब किसी बात को कोई डर नहीं लगता पहीं भी चेल जाते हैं कुछ ऐसे जखम होते हैं जिनको बुलाया नहीं जा सकता है लेकिन शबनम क्योंकि हर प्रोग्राम में हमारे आके खुश होती है और उसको बहुत अच्छा लगता है कि यहां पर आके आने के बाद में मैं कुछ सीख के जाती हूं तो जो एक बहारी रूप में होना चाहिए कि वह अपने आपको कहीं ना कहीं पे सामने वाले के सामने तूटा हुआ नहीं दिखा पाएं वो उस लड़की में हमें नजर आता है लेकिन शायद उसके जो जखम है पहले के उनमें हम धीरे धीरे और मरहम लगाने की कोछिश कर रहे हैं कि आप कि सबसे पहले मेरे घर का अंडे जैसा था आकार तब मैं यही समझती थी बस इतना सा ही है संसार इतना सा ही है संसार तब मैं यही समझती थी बस इतना सा ही है संसार फिर मेरा गर बना गुंसला सूखे तिनकों से तयार तब मैं यही समझती थी वस इतना सा ही है संसार इतना सा ही है संसार तब मैं यही समझती थी वस इतना सा ही है संसार फिर मैं निकल बड़ी शाखों पर हरी भरी थी जो सुकुमार तब मैं यही समझती थी वस इतना सा ही है संसार हुँ आखिर जब मैं आसमान में उड़ी दूर तक पंक पसार तभी समझ में मेरे हाया कितना बड़ा है यह संसार बहुत बड़ा है यह संसार तभी समझ में मेरे आया कितना बड़ा है यह संसार ज़ा है यह सबि muito बड़ा है बड़ा तरह झाल